हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 9 अप्रैल 2019 और यह हमारी 123वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, क्वेश्चन से रिलेटेड या MpGK से रिलेटेड कोई भी डाउट आपको आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर देंगे। दोस्तों, ऊपर आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, उसको आप सॉल्व जरूर करें। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। हाल ही में कब विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 7 अप्रैल। हाल ही में 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य लोगों को स्वास्थ्य सुरक्षा दिलाना है। 7 अप्रैल 1948 में विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना की गई थी, तो 7 अप्रैल को ही यह दिवस मनाया जाने लगा। दोस्तों, 2019 में इसकी थीम है सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज। ये थीम आपको याद रखनी है। 2019 में इसकी थीम है सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस खिलाड़ी को ESPN India award 2018 से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है नीरज चोपड़ा, PV Sindhu. इन दोनों को हाल ही में ESPN India award 2018 से सम्मानित किया गया है। पुरुष वर्ग में नीरज चोपड़ा को और महिला वर्ग में PV Sindhu को sport person of the year चुना गया है। हाल ही में ESPN ने 11 श्रेणियों में मल्टी स्पोर्ट अवार्ड 2018 का अनाउंसमेंट किया है। तो दोस्तों, इतना आपको ESPN के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने राष्ट्रपति सम्मान प्रमाण पत्र प्रदान किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है उपराष्ट्रपति जी ने। हाल ही में उपराष्ट्रपति जी ने राष्ट्रपति सम्मान प्रमाण पत्र प्रदान किए हैं। राष्ट्रपति सम्मान प्रमाण पत्र की शुरुआत 1958 में की गई थी। यह सम्मान शास्त्रीय ओडिशा, शास्त्रीय कन्नड़ आदि भाषाओं के विद्वानों को दिया जाता है। तो इतना आपको इस सम्मान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कोहिमा लड़ाई की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है 75वीं। हाल ही में कोहिमा लड़ाई की 75वीं वर्षगांठ मनाई गई है। कोहिमा की लड़ाई द्वितीय विश्व युद्ध में अप्रैल से जून 1944 के बीच लड़ी गई थी। इस दौरान जापान ने कोहिमा पर कब्जा करने का प्रयास किया था। इस युद्ध को पूर्व का स्टालिनग्राद भी कहा जाता है। हाल ही में इस इवेंट में जापान और यूके के प्रधान प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया है। तो आपको कोहिमा लड़ाई के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने किस देश से CRPF के जवान वापस बुलाए हैं?
तो इसका सही ऑप्शन है लीबिया। हाल ही में भारत ने लीबिया देश से CRPF के जवान वापस बुलाए हैं। हाल ही में लीबिया में सुरक्षा परिस्थिति काफ़ी बिगड़ गई है, तो इसके चलते भारत के CRPF जवानों को वापस बुलाया गया है। भारत के CRPF के जवान त्रिपोली में तैनात थे। दोस्तों अब बात आई है लीबिया की, तो मैप में आपको इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह लीबिया को दर्शाती है। यह एक अफ्रीकी देश है। लीबिया को स्वतंत्रता 10 फरवरी 1947 में इटली से मिली थी। इस लीबिया की राजधानी है त्रिपोली और लीबिया की करेंसी है लीबियन दीनार। आपको बता दें इसके प्रेसिडेंशियल काउंसिल हैं फयाज अल सयाज। तो इतना आपको लीबिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, MadhyaPradesh का कौन सा संस्थान NIRF में 5वें नंबर पर आया है? तो इसका सही ऑप्शन है IIM Indore. हाल ही में IIM Indore NRPF में 5वें नंबर पर आया है। हाल ही में इस IIM की रैंक सुधरी है। पिछले साल इसका स्थान 11वां था और अब यह 5वें स्थान पर पहुंच गया है। इस लिस्ट में पहले स्थान पर IIM Bengaluru और IIT Ahmedabad दूसरे पर है। दोस्तों अब ये NIRF क्या है आपको इसके बारे में बता दें। इसका full form national institutional ranking framework होता है। तो इतना आपको NIRF rank के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे तेज मोटर रेसर महिला कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है स्नेहा शर्मा। स्नेहा शर्मा भारत की सबसे तेज मोटर रेसर महिला हैं। इन्होंने मलेशिया में हुई लेडीज इंटरनेशनल सीरीज में दूसरा स्थान हासिल किया था। आपको बता दूं ये इंडिगो में पायलट भी हैं। तो आपको स्नेहा शर्मा के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ISTU के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है सुनील कुमार। हाल ही में सुनील कुमार ISTU के उपाध्यक्ष बने हैं। ये राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के कुलपति हैं। अब हाल ही में ISTU का उपाध्यक्ष चुना गया है। अब बता दें ISTU क्या है इसके बारे में। इसका full form Indian Society of Technical Universities होता है। ISTU की स्थापना 1968 में की गई थी। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और ISTU की हेड हैं doctor M.K. Verma. Next question, देश का पहला AI computer कहाँ लगाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है जोधपुर। हाल ही में जोधपुर में देश का पहला AI computer लगाया जाएगा। नॉर्मल कंप्यूटर जो काम एक साल में करते हैं उसे यह AI computer सिर्फ एक सेकंड में करेगा। यह जोधपुर IIT में स्थापित किया जाएगा और यह कंप्यूटर सिंगापुर से खरीदा जा रहा है। तो इतना आपको इस AI computer के बारे में याद रखना है। Next question, हाल ही में कौन CII के अध्यक्ष बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है विक्रम किरसोलकर। हाल ही में विक्रम किरसोलकर CII के अध्यक्ष बने हैं। ये राकेश भारती मित्तल की जगह लेंगे। ये पिछले 24 वर्षों से ऑटोमोबाइल और ऑटो पार्ट्स उद्योग में कार्यरत हैं। दोस्तों अब ये CII क्या है आपको इसके बारे में बता दें। Confederation of Indian Industry CII का फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना 1995 में की गई थी। यह एक गैर सरकारी संगठन है। US, UK, Singapore, चीन जैसे बड़े देशों में इसके कार्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी कंपनी है जो भारी वाहनों की निर्माता नहीं है? तो इसका सही ऑप्शन है मारुति सुजुकी। यह भारी वाहन नहीं बनाती है। दोस्तों अब बात आई है मारुति सुजुकी की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मारुति सुजुकी की स्थापना 1981 में की गई थी। संस्थापक है संजय गांधी। मारुति सुजुकी का हेडक्वार्टर है दिल्ली में और चेयरमैन है RC Bhargava. और इसका आदर्श वाक्य आपको याद रखना है। इसका आदर्श वाक्य है way of life. Way of life Maruti Suzuki का आदर्श वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा हाईकोर्ट भारत का में सबसे पहले स्थापित किया गया था? तो इसका सही ऑप्शन है Kolkata high court. Kolkata high court Bharat में सबसे पहले स्थापित किया गया था। दोस्तों अब बात आई है कोलकाता हाईकोर्ट की, तो आपको इसके बारे में बता दें, कोलकाता हाईकोर्ट की स्थापना 1 जुलाई 1962 में की गई थी। सर्किट ब्रांच पोर्ट ब्लेयर और जलपाईगुड़ी में है। कोलकाता हाईकोर्ट में जजों की संख्या है 72 और मुख्य न्यायाधीश हैं थोट्टिकल राधाकृष्णन। हाल ही में ये मुख्य न्यायाधीश बनी है कोलकाता हाईकोर्ट के। तो दोस्तों इतना आपको कोलकाता हाईकोर्ट के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MadhyaPradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों अगर आपको कोई MpGK या करंट अफेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स या डाउट होते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम आपके निवारण करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Have a nice day.